कहाँ गए भाई विराट कोहली के हेटर्स? पक्का इस इनिंग के बाद ना कहीं जाके दुबक के बैठ गए होंगे, क्योंकि उनको भी पता है कि भाई साहब जिस तरीके से विराट कोहली ने पंजाब किंग्स के बॉलर की सुताई की है, कहीं उस तरीके से हमारी सुताई ना कर दें। और हाँ भाई, ये जो कमला पसंद गैंग वाले काफ़ी ज़्यादा सवाल खड़ा कर रहे थे विराट कोहली के स्ट्राइक रेट पे, अब वो भाई नज़र नहीं आ रहे हैं, उनका कहीं अता पता भी नहीं चल पा रहा है कि वो है कहाँ, क्योंकि विराट कोहली ने आज जो नॉक्स खेली है 200 के स्ट्राइक रेट से सबका मुंह बंद करवा दिया हुआ है। और भाई जैसे जैसे प्लेऑफ्स आ रहे हैं ना, वैसे वैसे आरसीबी की टीम वो वाले मैचेस याद दिलवा रही है जो वो एकदम क्लोज जाके आ रही है। जैसे कलकत्ता के खिलाफ उन्होंने मैच को एक रन से हारा हुआ था, अब वो वाला मैच याद आता है कि भाई साहब काश वो मैच जीत लिए होते, क्योंकि वो मैच भाई साहब एकदम जीत रहे थे आरसीबी वाले और लास्ट में जाके हार गए हुए थे। खैर उस मैच की बात नहीं करने वाले हैं हम, जो बात करने वाले हैं Punjab Kings versus RCB match के बारे में। भाई साहब क्या ही खतरनाक मैच हुआ, मतलब इस मैच में क्या नहीं हुआ। आरसीबी की टीम भाई साहब ऐसी पारी खेली है ना, पंजाब किंग्स के बॉलर कह रहे हैं ना भाई ये आरसीबी का ये रूप देख के ना भगवान मुझे माफ़ कर दे, ये बहुत मार रहे हैं यार। खैर इस मैच के बारे में बात करेंगे थोड़ा विस्तार से, लेकिन उससे पहले क्या करना है आप लोग को, वीडियो को लाइक और चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और थोड़ा विस्तार से आप लोग को बताते हैं। देखिए सर्वप्रथम टॉस होता है, टॉस गिरता है भाई साहब पंजाब किंग्स के पक्ष में और वो ले लेते हैं पहले भाई साहब बॉलिंग। वो कह रहे हैं भाई साहब हमने दो सौ इकसठ चेज किया है तो आरसीबी वाले आके कितने भी रन बना देंगे हम वो चेज कर लेंगे। तो आरसीबी वालों ने कहा चलो देखते हैं भाई तुम कर पाते हो या नहीं कर पाते हो। फिर पंजाब किंग्स की टीम आती है बॉलिंग करने और आरसीबी की टीम आती है बैटिंग करने। आरसीबी की टीम की तरफ से ओपन करने आए फाफ डु पसली भैया और हमारे कोहली भैया। कोहली भैया तो टिके रहे, लेकिन हमारे पसली भैया जो हाफ डू पसली भैया थे वो जल्दी ही आउट हो गए। सात गेंद में मात्र नौ रन बनाए और पवेलियन की ओर सिधार गए। उसके बाद फिर बैटिंग करने आते हैं Will Jacks. Will Jacks ने कहा भाई मैंने एक मैच में शतक तो मार दिया है, हर मैच में मारना होता है क्या? तो भाई साहब वो भी जल्दी आउट होके चले गए। उन्होंने कहा मैं एक मैच में शतक तो मार दिया हूँ, हर मैच में थोड़ी ना रन बनाऊंगा, इतने पैसे थोड़ी ना मिले हैं। उसके बाद वो भी चले जाते हैं। फिर आते हैं भाई साहब बैटिंग करने रजत पाटीदार। इनको भाई साहब स्पिनर सामने लगा दो, कोई सा भी स्पिनर हो भाई साहब ये रख रख के देते हैं और स्पिनर की जो बॉल स्पिन हो रही होती है ना वो स्पिन होना बंद हो जाता है। हमारे जो पाटीदार भैया थे वो ताबड़तोड़ बैटिंग करते हुए तेईस गेंद में पचपन रन बना दिए और भाई साहब इनका जो स्ट्राइक रेट था ना वो लगभग ढाई सौ के आसपास पास था। मतलब जो पारी जो लग रहा था कि भाई साहब आरसीबी की टीम अब यहाँ से डाउनफॉल होती हुई जाएगी, वहीं पे हमारे पाटीदार भैया ने जो इनिंग्स खेल के इतना तगड़ा स्कोर कार्ड को बूस्ट किया, वहीं से आरसीबी की टीम जीतते हुए फिर नज़र आ रही थी। और दूसरी तरफ विराट कोहली भाई आज अलग ही मूड में नज़र आ रहे थे। वो कह रहे भाई मैं स्लो खेल ही नहीं सकता, तुम लोग स्ट्राइक रेट के ऊपर बात करते हो, आज मैं ऐसा खेल दूंगा तुम सालों बात नहीं करने का। और जो लोग भाई ये सवाल उठा रहे थे कि विराट कोहली को वर्ल्ड कप में क्यों ले जा रहे हो भाई, इस वजह से ले जा रहे हैं। नाइन्टी टू रन बनाया फोर्टी सेवन बॉल में, सात चौके छः छक्के मारा है।
अगर अभी भी भाई तुम लोग क्वेश्चन करोगे कि विराट कोहली को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्यों ले जा रहे हैं, तो भाई साहब तुम्हें डूब के पानी वानी में कहीं चले जाना चाहिए, क्योंकि इस इनिंग्स के बाद अब आप लोग को विश्वास हो जाना चाहिए कि विराट कोहली वो खिलाड़ी है, वो कहीं से भी गियर को चेंज कर सकते हैं, कहीं से भी अपने आप को डीप ले जाके मैच को जिता सकते हैं, ठीक है। तो विराट कोहली के ऊपर संदेह आप लोग को करना ही नहीं चाहिए। विराट कोहली के बाद जिन्होंने रन बनाया वो थे Cameron Green. Cameron Green 47 run बनाए, ये हालांकि थोड़ा सा स्लो रह गए, लेकिन इनका भी स्ट्राइक रेट 171 का तो था ही। उसके बाद फिर बैटिंग करने आते हैं हमारे डी के भैया। डी के भैया के अब तीन मैच बचे हुए थे, जिसमें से काल वो खेले, अब उनके बचे हैं दो मैचेस। कल के मैच में वो बढ़िया परफॉर्मेंस दिए, दो चौके नहीं दो छक्के एक चौके लगाए और बेहतरीन पारी खेलते हुए और अपने अ, ओहदे को वो बढ़ाते हुए एक अच्छा खासा सत्रह रन बना दिए। उसके बाद फिर भाई साहब आरसीबी की टीम शानदार बैटिंग के बाद 241 रन बना लेती है पंजाब किंग्स के सामने। पंजाब किंग्स वाले कह रहे हैं भाई हमने दो सौ इकसठ चेज किया है तो ये 241 का है, इसे तो मैं यूं ही चेज कर दूंगा। तो भाई आरसीबी वाले कहते हैं चलो देखते हैं भाई क्या करते हो तुम लोग, कैसे चेज करते हो कैसे नहीं चेज करते हो। फिर पंजाब किंग्स की टीम आती है बैटिंग करने। पंजाब किंग्स की टीम जिस हिसाब से वो बोल रहे थे कि भाई हमसे बड़ा कोई नहीं है, हम ही हैं वो हैं, आते साथ ही भाई साहब प्रभसिमरन का विकेट गिर गया। प्रभसिमरन का ही नहीं जॉनी बेयरस्टो भी चले गए। मतलब इनके प्लेयर्स एक के बाद एक जाते ही जा रहे थे। और जो आरसीबी के बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा पहले के टाइम में घटिया बॉलर्स नज़र आ रहे थे, वो भाई साहब अब धीरे-धीरे क्रीम बॉलर नज़र आ रहे हैं। मोहम्मद सिराज जो भाई साहब एक एक ओवरों में 20-20 रन खा रहे थे, इस बार भाई साहब वो कम रन दे रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि मोहम्मद सिराज ने तीन विकेट लिए मात्र 40 रन देके, और वहीं करण शर्मा ने दो विकेट ले लिए। वहीं मैं आपको बता दूं कि पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से मात्र एक बैट्समैन राइली रूसो वही चला है, इकसठ रन सत्ताईस गेंद में मारा है। वो जब तक था तब तक लग रहा था कि भाई मैच पंजाब जीत सकती है, लेकिन वो जैसे आउट हुआ भाई साहब ऐसे धराशायी हुई पंजाब की टीम, कोई टिक ही नहीं पाया। शशांक भी आज नहीं बना पाए, शशांक सत्ताईस रन बनाए, आशुतोष शर्मा भी नहीं बना पाए, आशुतोष शर्मा या वर्मा जो कुछ भी नाम है उनका वो भी नहीं बना पाए। मतलब पंजाब की टीम एकदम से धराशायी हो गई। भाई साहब वो वाला मोमेंट आप लोगों ने देखा होगा जब हमारे राइली रूसो भाई अपनी हाफ सेंचुरी कंप्लीट करते हैं तो ऊपर की तरफ बैठ करके एकदम एक के फोर्टी सेवन बना देते हैं। जैसे ही राइली रूसो आउट हुए, विराट कोहली ने भाई तगड़ा एक्शन किया, ऐसे दौड़ते हुए आए, ऐसे ऐसे किया। भाई साहब वो मोमेंट एकदम खतरनाक था। बाकी ये जो मैच था एकदम ज़बरदस्त था। आरसीबी की टीम भाई साहब अब एकदम अलग नज़र आ रही है। देखो क्वालिफाई भले ही ना करे, लेकिन अब ये दिल जीतना स्टार्ट कर दिए हुए हैं। अभी आरसीबी के इस जीत के बाद आरसीबी के जो पॉइंट्स हो गए हुए हैं वो 10 पॉइंट्स हो गए हुए हैं। अब आरसीबी के दो मैचेस बचे हुए हैं, अगर वो दोनों जीत जाती है तो 14 पॉइंट्स हो जाएंगे, 14 पॉइंट्स हो जाएंगे या कि नहीं आरसीबी के। अब तीन टीमें लगभग क्वालिफाई हो चुकी हुई हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है, राजस्थान, केकेआर और एसआरएच की टीम। अब आती है भाई साहब सीएसके, एलएसजी, डीसी। अगर ये अपने आने वाले सारे मैचेस हार जाते हैं तो यहाँ पे आरसीबी के जीतने के, क्वालिफाई करने के चांसेस बन सकते हैं। लेकिन देखो ये थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि तीनों टीमें भाई साहब लगातार अपने सारे मैचेस नहीं हारने वाली हैं, कोई ना कोई टीम तो एक आध दो मैचेस तो जीतेगी ही, तो वहाँ पे थोड़ा सा उनको फ़ायदा हो सकता है और वो लोग क्वालिफाई कर सकते हैं। आरसीबी का अभी यहाँ पे कुछ कहा नहीं जा सकता। देखो भाई साहब, होने को तो कुछ भी हो सकता है, होने को तो कुछ भी हो सकता है, आरसीबी क्वालिफाई कर सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। हालांकि मैच ज़बरदस्त हुआ आरसीबी वर्सेस पंजाब का, जो कि मैंने आपको बताया। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching, take.